नमस्कार सभी दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education channel पर। तो दोस्तों आज हम देखेंगे, ठीक है, कक्षा बारह आरबीएसई यानी राजस्थान बोर्ड की जो वेबसाइट है, यानी कि जो ब्लूप्रिंट आई है हिंदी अनिवार्य की, ठीक है। तो हिंदी अनिवार्य के अंदर दोस्तों आपकी ब्लूप्रिंट आ गई है, मैं राजस्थान बोर्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जिसमें बिहार बोर्ड, एमपी बोर्ड उनके लिए अलग अलग आएगी, ठीक है, अलग अलग राज्य के लिए अलग अलग हो सकती है। तो ये सिर्फ राजस्थान बोर्ड के लिए है। तो राजस्थान बोर्ड की ये ब्लूप्रिंट है दोस्तों, इसमें जो है हिंदी अनिवार्य के जो प्रश्न है यानी कि किस तरीके से पूछे जाएंगे और कितने नंबर के होंगे, ठीक है, और इसके अनुसार ही आपको तैयारी करनी है ताकि आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आए। तो इस ब्लूप्रिंट को आप देख सकते हैं, जिसमें देख सकते हैं अपठित है, निबंध है, ठीक है, विषय वस्तु में दे रखा है जैसे अपठित, निबंध, पत्र, व्यवहारिक व्याकरण, अभिव्यक्ति और माध्यम और आरोह और वितान, ठीक है। ये आपकी दो बुकें हैं, एक तो आरोह है और दूसरी वितान बुक है। तो इसमें आप देखेंगे जैसे अपठित गद्यांश जो पूछे जाएंगे, गद्यांश हो पद्यांश हो, ये जो है बारह नंबर के होंगे, ठीक है। इसी प्रकार से बात करते हैं निबंध, तो निबंध आएगा दोस्तों, चार निबंध दे रखे होंगे, उसमें से आपको एक करना होगा, तो ये पाँच नंबर का आएगा। और पत्र आएगा दोस्तों, पत्र चार नंबर का होगा, ठीक है। व्यवहारिक व्याकरण, व्यवहारिक जो व्याकरण है ये कुल मिला दोस्तों आठ नंबर की है, ठीक है। अभी हम देखने वाले कि कौन कौन से व्यवहारिक व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक होंगे, जिसमें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी देखने वाले हैं। अभिव्यक्ति और माध्यम देखो दोस्तों सात नंबर की है, ठीक है, अभिव्यक्ति और माध्यम, और मैंने बहुत से क्वेश्चन करवाए हैं दोस्तों अभिव्यक्ति माध्यम के, ठीक है। इसी प्रकार से आरोह है, वितान है, ठीक है। आरोह दोस्तों ये कितने नंबर की है, बत्तीस नंबर की बुक है। आरोह जो बुक है, पूरी बुक की मैं बात कर रहा हूँ, तो आरोह बुक चाहे पद्य खंड हो चाहे गद्य खंड हो, ये बत्तीस नंबर की है। वितान बुक की बात करें तो वितान बुक जो है ये बारह नंबर की है। तो इस प्रकार से कुल इनका योग किया जाए इन अंकों का, तो ये अस्सी नंबर का पेपर होगा, ठीक है, योग आपका अस्सी हो गया। अब हम देखते हैं जैसे प्रमुख, जैसे इसमें वेबसाइट ब्लूप्रिंट में, ब्लूप्रिंट के हिसाब से यानी कौन कौन से प्रश्न जो है वो कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर बात करते हैं अपठित, यहाँ पर थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं, हाँ आप देखिएगा, जैसे यहाँ पर दे रखा है अपठित, तो अपठित जो गद्यांश है इसमें देखो जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, ठीक है, इस प्रकार से दिए होंगे दोस्तों। जैसे कोई आपको गद्यांश या पद्यांश कोई भी दे रखा होगा तो इस तरीके से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। तो जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वो यानी कि चार प्रश्न पूछे जाएंगे वस्तुनिष्ठ और चार अंक के होंगे, यानी एक एक नंबर के होंगे। इसी प्रकार से बात करते हैं तो ये जो कुल नंबर का है ये बारह नंबर का है। इसका जो अपठित जो गद्यांश है, जो पद्यांश है, ये छः छः नंबर का आएंगे। अपठित पद्यांश छः नंबर का होगा और अपठित गद्यांश भी छः नंबर का होगा। इस प्रकार से बारह नंबर का होगा। इसी प्रकार से निबंध की बात बात करते हैं, निबंध जो है वो कितने नंबर का आएगा, तो निबंध दोस्तों आपको पता है, निबंध तो ये पाँच नंबर का आएगा, पाँच नंबर का जो है वो निबंध आएगा। तो चार दे रखे होंगे, उसमें से आपको करना होगा एक निबंध, ठीक है। तो आप कोई भी यानी कि याद कर सकते हैं, चाहे स्वच्छ भारत मिशन पर, चाहे कोरोना वायरस, जो भी आपको अच्छा लगे उनको याद कर लेना है। चार निबंध है, उसमें से दो तीन तो आपको याद होने चाहिए, ठीक है, पढ़ लेना, समझ लेना दोस्तों।
इसी प्रकार से तीसरा पॉइंट दे रखा है पत्र। तो दोस्तों पत्र आएगा, पत्र आएगा, ये चार नंबर का होगा, ठीक है। इसी प्रकार से व्यवहारिक व्याकरण, और व्यवहारिक व्याकरण की यदि बात करें तो व्यवहारिक व्याकरण में जैसे प्रमुख चैप्टर हैं, प्रमुख चैप्टर आएंगे जिसमें अलंकार हैं, ठीक है, बहुत सारे चैप्टर हैं, और भाषा, व्याकरण, लिपि, ये सब आएंगे। तो इसमें आप देखेंगे जैसे अति लघुत्तरात्मक जो प्रश्न है वो दो आएंगे, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न दो आएंगे और दो नंबर के होंगे। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न दो आएंगे व्यवहारिक व्याकरण के अंतर्गत, दो आएंगे दोस्तों और दो नंबर के होंगे। इसी प्रकार से ये तो अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन दो आएंगे और वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न है वो छह नंबर, यानी कि छह प्रश्न आएंगे वस्तुनिष्ठ। अति लघुत्तरात्मक के दो प्रश्न आएंगे और वस्तुनिष्ठ के छह प्रश्न आएंगे, वस्तुनिष्ठ के छह प्रश्न आएंगे, छह नंबर के होंगे, और अति लघुत्तरात्मक के दो प्रश्न आएंगे और दो नंबर के होंगे। इस प्रकार से आगे और बात करें तो यानी कुल मिलाकर आठ प्रश्न आएंगे, ठीक है, आठ प्रश्न आएंगे और आठ नंबर के होंगे। यानी व्यवहारिक जो व्याकरण है वो आपके आठ नंबर की है, याद कर लेना, ठीक है। अभिव्यक्ति और माध्यम की बात करें तो अभिव्यक्ति और माध्यम में दोस्तों यानी कि अति लघुत्तरात्मक एक प्रश्न आएगा और एक नंबर का होगा, और इसमें लघुत्तरात्मक प्रश्न जो है वो यानी कि दो प्रश्न आएंगे लघुत्तरात्मक और चार नंबर के होंगे, ठीक है। और लघु उत्तरात्मक ये दे रखा है, तो इस प्रकार से कुल जो है वो दोस्तों इसमें चार प्रश्न आएंगे और सात नंबर के होंगे, ठीक है, चार तो प्रश्न आएंगे और सात नंबर के होंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखना, लघुत्तरात्मक में जैसे एक प्रश्न आएगा दो नंबर का। तो ये अभिव्यक्ति और माध्यम हो गई। इसी प्रकार से आरओ की बात करें तो जो आरओ बुक है, अब आरओ बुक में देखो दो तो जो है वो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे और दो नंबर के होंगे, ठीक है। और इसमें और आगे बात करें जैसे लघुत्तरात्मक प्रश्न जो है वो दो प्रश्न आएंगे लघुत्तरात्मक, वो भी चार नंबर के होंगे, और एक निबंधात्मक प्रश्न होगा वो चार नंबर का होगा, और इसमें दो लघुत्तरात्मक जिसमें चार, दो लघुत्तरात्मक क्वेश्चन और आएंगे जो चार नंबर के हैं, ठीक है। और दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न एक नंबर का, यानी एक प्रश्न आएगा दीर्घ उत्तरात्मक जो तीन नंबर का होगा। और इसी में जैसे गद्य खंड की बात करें तो इसमें एक प्रश्न आएगा लघुत्तरात्मक जो चार नंबर का होगा, ठीक है। इस प्रकार से दे रखा है तो कुल यानी योग जो है वो दोस्तों ग्यारह प्रश्न आएंगे और बत्तीस नंबर का है। यानी जो आरओ बुक जो है आपकी इसमें ग्यारह प्रश्न आएंगे, ठीक है, लघुत्तरात्मक आएंगे, दीर्घ उत्तरात्मक आएंगे, चाहे आपके गद्य खंड हो पद्य खंड हो। तो इस प्रकार से यानी ग्यारह जो प्रश्न आएंगे और बत्तीस नंबर की ये पूरी बुक है अपनी। दूसरी बुक है अपनी वितान बुक। तो वितान बुक में आप देखेंगे जैसे अति अति लघुत्तरात्मक जो प्रश्न है वो तीन आएंगे और तीन नंबर के होंगे। आप देख सकते हैं ये आपके सामने दे रखे हैं इस कॉलम के आगे, ठीक है। जैसे वितान दे रखा है तो इसमें अति लघुत्तरात्मक प्रश्न जैसे ये इसमें दे रखा है कि कोष्टक में बार की संख्या जो है वो अंकों की है, जो कोष्टक में बार की जो संख्या अंकों की है तथा भीतर जो है प्रश्नों का द्योतक है, यानी जो अंदर है वो प्रश्न है। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से मैं यदि वितान की बात करता हूँ तो वितान जो है दोस्तों ये आपके सात प्रश्न आएंगे इसमें और ये बारह नंबर की बुक है, ठीक है। तो इसमें जैसे वितान बुक में आप देख रहे हैं जैसे ये प्रमुख क्वेश्चन आएंगे, जैसे तीन तो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है और तीन ही, और इसमें जो तीन नंबर के होंगे ये। इसके अलावा जो इसमें और दे रखा है जैसे तीन अति लघुत्तरात्मक प्रश्न यानी जो पाठ के आधार पर है, और एक एक जो है वो निबंधात्मक प्रश्न होगा, नहीं सॉरी सॉरी हाँ दो प्रश्न होंगे दोस्तों निबंधात्मक, ठीक है।
दो प्रश्न कहाँ है भाई इसमें, हाँ एक प्रश्न है निबंधात्मक जो छः नंबर का होगा। तो इस प्रकार से यानी सात क्वेश्चन आएंगे और ये बारह नंबर की बुक है वितान, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यानी कवर कर सकते हैं। और भी मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा दोस्तों, बोर्ड पर समझा, ठीक है, आपको समझ में नहीं आए तो बोर्ड पर दे दूंगा वैसे क्लास कि भाई कौन से चैप्टर में से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। और तो आप इस ब्लूप्रिंट को आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये ब्लूप्रिंट है और ब्लूप्रिंट के हिसाब से आपको तैयारी करनी है ताकि एग्जाम में आप अच्छे से अच्छे नंबर जो है वो ला सके, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू।